हेलो गाइस, क्या हालचाल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pacific Accounts में। आज हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 4 RETIREMENT OR DEATH OF A PARTNER के क्वेश्चन नंबर 92, 93, 94 का A part and B part, question number 95 and question number 96। So question number 91 तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो जाके देख सकते हो इस चैप्टर की प्लेलिस्ट से। प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी होती है तो भेज सकते हो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप Pacific Accounts में, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है इस ग्रुप का भी। सो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के पास, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो। सो, आज का फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 देखो क्या है। Ravi, Mukesh, Naresh and Yogesh are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of 2 2 1 1। On Mukesh retirement, कौन रिटायर हुआ यहाँ पे? मुकेश रिटायर हुआ, सेकंड नंबर पे पार्टनर है ये। The goodwill of the firm is valued at 90,000। इसके RETIREMENT के टाइम पे फर्म की गुडविल कितनी? 90,000। Ravi, Naresh and Yogesh decided to share future profits equally, और इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो जाएगा? इक्वल। तो यहाँ लिख ले, रवि, नरेश एंड योगेश, इनका जो नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो क्या हो जाएगा? 1 ratio 1 ratio 1। Pass the necessary journal entry for the treatment of goodwill. हमें क्या करना है? नेसेसरी जर्नल एंट्री पास करनी गुडविल के लिए। तो हम कैलकुलेट करें सबसे पहले तो किसका शेयर? मुकेश का share in goodwill, Mukesh share in goodwill कितना आएगा अपने पास? फर्म की गुडविल कितनी है? 90,000। 90,000 में इसका शेयर कितना है RETIREMENT के टाइम पे? Two by six multiply by two by six कितना आ जाएगा अपने पास? अमाउंट आ जाएगी 30,000। तो गुडविल में कितना शेयर आ गया इसका? 30,000 इसका गुडविल में शेयर आ गया। ठीक है, अब हमें आगे क्या करना है क्वेश्चन में, इतना हो गया। अब हम गेनिंग रेशियो कैलकुलेट कर ले यहाँ पे। तो गेनिंग रेशियो क्या हो जाएगा अपने पास? New ratio minus old ratio. पहले किसका कैलकुलेट करेंगे? रवि का कितना शेयर है इसका न्यू? 1/3। नरेश का कितना शेयर है? 1/3। एंड उसके बाद योगेश का, योगेश का शेयर भी कितना है? 1/3। पार्टनर्स का इक्वल शेयर था, माइनस कर लेंगे। अब माइनस करेंगे इनका ओल्ड शेयर, तो रवि का ओल्ड शेयर कितना है? 2/6। ठीक है, उसके बाद नरेश का कितना है? 1/6 एंड योगेश का कितना है? 1/6। ठीक है, एलसीएम कितना हो जाएगा इसका अपने पास? 6, तो ये हो जाएगा 2 माइनस 2, तो इसका तो आ गया 0, मतलब ये ना तो गेन कर रहा है ना सेक्रीफाई कर रहा है, ये कुछ नहीं कर रहा। 6 2 माइनस 1 कितना आ जाएगा? 1/6 एंड 6 2 माइनस 1 कितना आ जाएगा? 1/6। मीन्स इन दोनों पार्टनर का नरेश एंड योगेश का जो गेनिंग रेशियो आ रहा है वो कितना आ रहा है? 1 रेशियो 1 अपने पास गेनिंग रेशियो आ रहा है। ठीक है, अब हम जर्नल एंट्री करें तो जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी अपने पास? Gaining partner debit. Gaining partner है कौन कौन अपने पास? नरेश एंड योगेश। तो एंट्री क्या आ जाएगी अपने पास? Naresh capital account debit, Yogesh capital account debit to Naresh Yogesh to, क्या आ जाएगा अपने पास? कौन रिटायर हुआ अपने पास? Mukesh, to Mukesh capital account. कितनी अमाउंट है इसके पास? थर्टी थाउजेंड, और इक्वली बट जाएगी दोनों पार्टनर में। थर्टी थाउजेंड की अमाउंट है, इक्वली बांट देंगे, कितना आ जाएगा? Fifteen thousand and fifteen thousand. ठीक है, ये एंट्री होगी अपने पास। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर 92, 92 था ये हमारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 93, L, M, N and O are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of 2 2 1 1. M and O दो पार्टनर रिटायर हो गए यहाँ पे, एक तो एम गया यहाँ से एंड एक ओ गया partner. The goodwill of the firm is valued at 360. L and N decided to share future profits equally distribute करेंगे। ये हमें फाइंड आउट करना है गेनिंग रेशियो और जनरल एंट्री हमें पास करनी है। तो कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले तो हम कैलकुलेट करते हैं गेनिंग रेशियो। दो पार्टनर गए, दो बचे, तो दो कौन कौन पार्टनर बचे अपने पास? एक तो एल बच गया और एक बच गया एन। तो इनका अपने पास न्यू रेशियो क्या है? वन बाई टू और वन बाई टू इक्वली है, तो one by two one by two minus कर लेंगे। एल का ओल्ड रेशियो कितना अपने पास? टू बाई सिक्स, और एन का ओल्ड रेशियो कितना अपने पास? One by six. LCM कितना आ गया? छह, तीन माइनस दो, एक बटे छह। कितना आ गया अपने पास? छह। कितना आएगा अपने पास? तीन माइनस एक, दो बटे छह। तो यहाँ पे गेनिंग रेशियो क्या हो जाएगा अपने पास? Two ratio one. Gaining ratio क्या आ गया अपने पास यहाँ पे? टू रेशियो वन का गेनिंग रेशियो आ गया, सॉरी वन रेशियो टू का कितना आएगा अपने पास? वन रेशियो टू का गेनिंग रेशियो आ गया। अब हमें जर्नल एंट्री पास करनी है, तो जर्नल एंट्री क्या आ जाएगी? L से capital account debit, N से कैपिटल अकाउंट डेबिट, ये दोनों तो अपने पास रिमेनिंग पार्टनर है, गेन कर रहे डेबिट हो जाएंगे। बाकी कौन कौन बचा अपने पास? एम एंड ओ, ये दोनों जा रहे हैं, इनकी कैपिटल क्रेडिट हो जाएगी। अब हमें गुडविल में शेयर कैलकुलेट करना है, ठीक है, गुडविल में शेयर कैलकुलेट करना है, पहले एम का करते हैं। Total goodwill of the firm कितनी है? थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, इसका कैलकुलेट कर लेंगे कितना, एम का शेयर कितना है? टू बाई सिक्स, तो three lakh sixty thousand divided by six multiply two, amount कितनी आ जाएगी? एक लाख बीस हजार। ठीक है, उसके बाद कैलकुलेट करेंगे ओ का, क्योंकि ओ भी जा रहे हैं। थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, इसका शेयर कितना है प्रॉफिट में? वन बाई सिक्स, कितना आ जाएगा अपने पास? थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड का वन बाई सिक्स सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। तो दोनों पार्टनर की अमाउंट आ गई अपने पास, कितना कितना आया? एम का तो आ गया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, इसका आ गया सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, एम एंड ओ का लिख लिया हमने। अब जो ये वन लाख एट्टी थाउजेंड आया, इसको दोनों पार्टनर्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे between the ratio one ratio two. So इन दोनों का टोटल कितना हो जाएगा? वन एट्टी। वन एट्टी को डिवाइड कर लो किससे? थ्री से, तो कितना आ जाएगा अपने पास? Sixty thousand and one lakh twenty thousand. So entry क्या हो जाएगी अपने पास? L's capital account debit sixty thousand, N's capital account debit one lakh twenty thousand to M's capital and to O's capital one twenty and sixty. ठीक है, तो ये आंसर हुआ क्वेश्चन नंबर 93 का। अब देखते हैं next question, question number 94 A. ABC partners है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है? पांच तीन दो का। ए रिटायर हो गया यहाँ से, ए को रिटायर कर देंगे। कितना शेयर है इसका यहाँ पे? पांच तीन दो में फाइव बाई टेन। ठीक है।
ए रिटायर हुआ and his share is taken up by B and C equally. अगर हमें यहाँ पे गेनिंग रेशियो बताना हो तो डायरेक्ट ही बता देंगे भाई, ए का शेयर बी एंड सी ने किस रेशियो में लिया, इक्वली लिया है, तो गेनिंग रेशियो क्या हो जाएगा अपने पास, वन रेशियो वन का गेनिंग रेशियो आ जाएगा। ठीक है, तो गेनिंग रेशियो हो गया, लेकिन क्वेश्चन में हमें क्या कैलकुलेट करना है, new profit sharing ratio calculate करना है। तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या आ जाएगा, ए जा रहा है तो B will gain, B will gain, B कितना गेन करेगा, ए का RETIREMENT के टाइम पे कितना शेयर है फाइव बाई टेन का कैलकुलेट करेंगे हम कितना, इक्वली वन बाई टू, कितनी अमाउंट आ जाएगी फाइव बाई ट्वेंटी। ऐसे ही सी विल गेन, सी कितना गेन करेगा फाइव बाई टेन का वन बाई टू, कितना आ जाएगा फाइव बाई ट्वेंटी। सो यहाँ पे लिखेंगे एज न्यू शेयर कितना आ जाएगा थ्री बाई टेन, सॉरी ए नहीं B, B is new share three by ten plus five by twenty, LCM कितना हो जाएगा ट्वेंटी, सिक्स प्लस फाइव कितना आ जाएगा अपने पास इलेवन बाई ट्वेंटी। उसके बाद सी इज न्यू शेयर कितना आ रहा है अपने पास, सी का न्यू शेयर क्या आ जाएगा अपने पास यहाँ पे, ओल्ड शेयर कितना है इसका टू बाई टेन, कितना मिल गया इसको भी फाइव बाई ट्वेंटी, तो एलसीएम कितना हो जाएगा ट्वेंटी, फोर प्लस फाइव कितना आ जाएगा नाइन बाई ट्वेंटी। तो पार्टनर्स का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो जाएगा इलेवन रेशियो नाइन। कितना आ गया अपने पास पार्टनर्स का new profit sharing ratio eleven ratio nine. और अगर हमें गेनिंग रेशियो बताना है तो हम यहाँ से बता देंगे five by twenty ratio five by twenty कितना आ जाएगा अपने पास वन रेशियो वन। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 94 B, the goodwill of the firm is valued at 2 lakh, no goodwill account appears in the books, मतलब कोई भी पुरानी गुडविल नहीं है। Pass the necessary journal entry. ये जो 94 बी है ना, ये 94 ए का ही पार्ट है। ठीक है, तो गुडविल ऑफ द फर्म कितनी वैल्यू कर ली 2 लाख, तो इस गुडविल के अंदर रिटायर कौन हुआ ए का, ए का शेयर कैलकुलेट करेंगे, ए is share in goodwill कितना आ जाएगा 2 लाख का हम कैलकुलेट करेंगे, मल्टीप्लाई बाई कितना शेयर इसका five by ten, multiply five divided by ten, कितनी वैल्यू आ जाएगी अपने पास 1 लाख। ठीक है, कितना शेयर आ गया इसका 1 लाख। और पार्टनर्स का गेनिंग रेशियो हमने कैलकुलेट किया था बी एंड सी का कितना आया था वन रेशियो वन, तो एंट्री क्या आ जाएगी अपने पास B's capital account debit, C's capital account debit to A's capital account. कितनी अमाउंट है 1 लाख, 1 लाख डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इक्वली वन रेशियो वन में कितना आ जाएगा अपने पास 50,000 एंड 50,000। ठीक है, ये एंट्री हो गई अपने पास 94 बी हो गया। अब देखते हैं next question, question number 95। L, M and O were partners in a firm sharing profit and losses in the ratio 132. L retire, कौन रिटायर हो गया यहाँ से, एल रिटायर हो गया। And the new profit sharing ratio between M and O is one ratio two, मतलब हमें यहाँ पे गेनिंग रेशियो खुद से कैलकुलेट करना पड़ेगा, कर लेंगे। On L's retirement, the goodwill of the firm is valued at 120. Pass the necessary journal entry for the treatment of goodwill on the L's retirement. सबसे पहला काम है गेनिंग रेशियो कैलकुलेट करना। तो गेनिंग रेशियो में M कितना आएगा अपने पास, न्यू शेयर कितना है इसका one by three minus old share कितना है इसका थ्री बाई कितना होगा अपने पास सिक्स, कितना आ जाएगा? थ्री बाई सिक्स। तो एलसीएम कितना हो जाएगा? Six, two minus three minus one by six आ गया। ये कितना आ गया हमका? Minus one by six. Minus one by six का मतलब है हम गेनिंग कैलकुलेट कर रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं अपने पास माइनस का साइन हटा दे तो ये सेक्रीफाई कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे ओ का, ओ का न्यू शेयर कितना है अपने पास? Two by three minus old कितना है? टू बाई सिक्स, एलसीएम हो जाएगा six, four minus two, two by six, ये गेन कर रहा है, कितना आ जाएगा अपने पास? टू बाई सिक्स। कहने का मतलब क्या है कि अब दो पार्टनर सेक्रीफाई कर रहे हैं, एक तो रिटायरिंग पार्टनर और एक पार्टनर एम, तो इनका गुडविल में शेयर कैलकुलेट कर ले। गुडविल का शेयर कैलकुलेट करेंगे पहले एल का, एल का कितना आएगा? गुडविल की वैल्यू कितनी है? एक लाख बीस हजार, मल्टीप्लाई बाई एल का शेयर कितना है इसके अंदर? वन बाई सिक्स, तो कितनी अमाउंट आ जाएगी? ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे किसका शेयर हम, एम का, क्योंकि एम भी सेक्रीफाई कर रहे हैं, one lakh twenty thousand multiply by one by six में सेक्रीफाई कर रहे हैं, तो इसका भी कितना आएगा? ट्वेंटी थाउजेंड। दो पार्टनर सेक्रीफाई कर रहे हैं, एक गेन कर रहा है, तो सारी अमाउंट किसे किसे देनी है फिर? ओ को। तो एंट्री क्या आ जाएगी अपने पास? Gaining partner debit means O's capital account debit to L's capital account and to M's capital account. कितनी अमाउंट अपने पास? ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, और ये कितना आ जाएगा अपने पास? फोर्टी थाउजेंड। तो एंट्री क्या होगी अपने पास? O's capital account debit to L's capital account and M's capital account, forty thousand, twenty thousand and twenty thousand, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या लगता कि यहाँ पे जो रिमेनिंग पार्टनर अपने पास, जो कंटिन्यूइंग पार्टनर है वो सेक्रीफाई कर रहा है, तो सेक्रीफाइसिंग के पार्टनर को हम क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं, तो इसका भी गुडविल में शेयर हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96। देखो क्या है, X Y Z are partner sharing profit and losses in the ratio three to one. There is no goodwill account in the books of the firm. कोई गुडविल नहीं है, मतलब पुरानी गुडविल नहीं है। On 1st April 2023, it was agreed that X would give only part time of only part of the time, मतलब कि वो कुछ टाइम के लिए ही काम करेगा फर्म के अंदर, to the business and that in the consequence he should receive in future only one half of his previous share. मतलब अब वो कुछ टाइम ही देगा फर्म को, तो उसका जो प्रॉफिट का शेयर है वो भी हम क्या कर देंगे, आधा कर देंगे। And remaining half being divided equally between Y and Z. Partner यहाँ पे जा नहीं रहा, ना किसी पार्टनर की डेथ हुई है। क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि जो एक्स पार्टनर है अपने पास वो अब कुछ टाइम के लिए काम करेगा, पहले पूरा टाइम दे रहा था बिजनेस को, तो उस कुछ टाइम के बदले में वो सिर्फ आधा ही प्रॉफिट लेगा, ठीक है। अब वो जो आधा प्रॉफिट लेगा, जो आधा प्रॉफिट बच जाएगा वो कौन ले जाएंगे, वाई एंड जेड ले जाएंगे इक्वली। हमें कैलकुलेट क्या करना है, the goodwill of the firm is valued at कितना है, फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। And show the new share of the partners. अच्छा, न्यू शेयर कैलकुलेट करना है और जर्नल एंट्री करनी है। तो गेनिंग रेशियो अगर हमें यहाँ पे बताना हो तो equally between Y and Z लिखा हुआ है, तो वाई एंड जेड का गेनिंग रेशियो क्या हो जाएगा अपने पास यहाँ पे वन रेशियो वन का, ठीक है। ये तो हम डायरेक्ट बता सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखो, share surrendered by, share sacrifice by.
एक्स। एक्स ने कितना शेयर सेक्रीफाई किया होगा? अभी इसका प्रेजेंट शेयर कितना है? Three by six. Three by six का कितना सेक्रीफाई किया होगा इसने? हाफ, वन बाई टू, मतलब थ्री बाई ट्वेल्व इसने सेक्रीफाई किया। ठीक है, इतना आया समझ में? भाई इसने हाफ सेक्रीफाई कर दिया तो इसका शेयर कितना बनेगा अपने पास? थ्री बाई ट्वेल्व। या फिर इस थ्री बाई ट्वेल्व को हम क्या कह सकते हैं, अगर हम इसे सोल्व कर ले तो ये कितना हो जाएगा? वन बाई फोर। अब जो ये वन बाई फोर इसने सेक्रीफाई किया वो remaining partner Y and Z gain करेंगे किसे? इक्वली, इक्वली गेन करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा? Y will gain, Y will gain, Y कितना गेन करेगा? वन बाई फोर का हाफ, वन बाई टू कितना? One by eight. And now Z will gain, Z कितना गेन करेगा? वन बाई फोर का वन बाई टू कितना? One by eight. Now Y is new share, Y का न्यू शेयर क्या आ जाएगा अपने पास? ओल्ड शेयर कितना? टू बाई सिक्स प्लस कितना गेन किया इसने? वन बाई एट। एलसीएम कितना हो जाएगा? फोर्टी एट ले लो, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लो, कितना आ जाएगा? फोर्टी एट, या फिर ट्वेंटी फोर एलसीएम ले लो, जैसे भी करना है दोनों से सेम आंसर आएगा। तो ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन प्लस सिक्स कितना आ जाएगा अपने पास? Twenty two by forty eight. Now Z से न्यू शेयर कितना आ जाएगा अपने पास? वन बाई सिक्स ओल्ड है प्लस कितना गेन किया इसने? One by eight, forty eight, eight plus six कितना आ जाएगा अपने पास? Fourteen by forty eight. So new ratio क्या आ जाएगा अपने पास? एक्स का शेयर कितना होगा? अब एक्स ने सेक्रीफाई किया कितना? थ्री बाई ट्वेल्व, इतना ही उसका शेयर बचा होगा। भाई इसका शेयर है कितना? थ्री बाई सिक्स, इसने वन बाई टू दे दिया तो बचा कितना? वन बाई टू, तो इसका शेयर कितना हो गया? थ्री बाई ट्वेल्व, कितना हो जाएगा? थ्री बाई ट्वेल्व। तो ये आ जाएगा अपने पास three by twelve ratio twenty two by forty eight ratio fourteen by forty eight. Base same कर ले फोर्टी एट, तो कितना हो जाएगा अपने पास ये twelve ratio twenty two ratio fourteen, कितना? Twelve twenty two fourteen. So partner का न्यू रेशियो कितना आ गया? Twelve twenty two and fourteen. इसको दो से डिवाइड कर लो तो कितनी अमाउंट आ जाएगी अपने पास? सिक्स इलेवन एंड सेवन। तो पार्टनर्स का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना आ गया? सिक्स इलेवन एंड सेवन। ये पार्टनर्स का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो गया। गेनिंग रेशियो हमें ऑलरेडी पता ही है क्वेश्चन में क्या है, वन रेशियो वन। हमें क्या करना है? जर्नल एंट्री पास करनी है। गुडविल की अमाउंट कितनी कैलकुलेट की हमने? फोर्टी थाउजेंड। एक्स कितना सेक्रीफाई कर रहे हैं? वन बाई फोर। एक्स कितना सेक्रीफाई कर रहा है? वन बाई फोर। तो एक्स शेयर इन गुडविल कितना हो जाएगा? जितना उसने सेक्रीफाई किया फोर्टी थाउजेंड का उसने, या तो थ्री बाई ट्वेल्व कह लो या फिर वन बाई फोर कह लो, एक ही बात है। मल्टीप्लाई बाई वन बाई फोर कितनी अमाउंट आ जाएगी? टेन थाउजेंड। कितनी अमाउंट होगी? टेन थाउजेंड। एक्स ने इतना सेक्रीफाई किया, ठीक है। तो जनरल एंट्री क्या आ जाएगी? डेट गिवन है इस क्वेश्चन में, हाँ एक अप्रैल दो हजार तेईस, एक अप्रैल दो हजार तेईस को क्या एंट्री हो जाएगी? Y's capital account debit, Z's capital account debit to X capital account. कितनी अमाउंट है? टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड कैसे बटेगा? इक्वली बटेगा, क्योंकि गेनिंग रेशियो क्या है? वन रेशियो वन, तो अमाउंट कितनी आ जाएगी अपने पास फिर? फाइव थाउजेंड एंड फाइव थाउजेंड। ठीक है, तो एंट्री क्या होगी अपने पास? Y's capital account debit, Z's capital account debit to X capital account, five five and ten. Narration लिखनी है तो क्या लिखेंगे? बीइंग गुडविल एडजस्ट। ठीक है, तो ये अपने पास आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर नाइनटी सिक्स का। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद क्वेश्चन नंबर नाइनटी सेवन।